तुर्जी आएंगी तो सभी यहाँ पर रहेगेगा शामतर भिच्छाम दे भिच्छाम दे भिच्छाम दे रडाम ब्रामर देता आप अंगराज कड़ी है ना? हाँ मैं आप ही को खोज रहा था बड़ा नाम है आपका सारे दीन, हेल, भिच्छू, भ्रहमर आपके दान की चर्चा करते नहीं ठकते मैं क्या हूँ? सच्चा राता को है बस उसी की किरपा को लुटाता रहता हूँ आप बताईए मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? आपको क्या चाहिए? मैं जानता हूँ रात इसलिए तुम्हें आपके पास आया है मेरी याचना को सिर्फ आप ही पूरा कर सकते हैं मुझे अन गोई धन सोना चांदी ये सब कुछ नहीं चाहिए? क्या हुआ देवरा कर्म मैं तुम्हें चुप देखकर निरास होने लगा हूँ? नहीं निरास होने की कोई आउ सकता नहीं है आप जो कहेंगे आपको ही मिलेगा मुझे आपके ये कोच यों कुंडल चाहिए? क्या मैंने आपकी छम्ता से कुछ अधिक मांग लिया? नहीं मेरी चंता से तो अधिक नहीं लेकिन एक ब्राम्मण की चंता से अवश्चे अधिक मांगा क्योंकि एक ब्राम्मण के लिए गवधं से अधिक मुझेवान वश्च riding और कोई नहीं हो चकते आपने गवधं को छोल कर मेरे कवच और कुंडल मांगे हैं इस कवच और कुंडल के बारे में कोई विच्चु अरामर्ण नहीं जानकता लेकिन एक यॉध्धा इसका महत्त अवस्य जानकता है अर्थात अर्थात ये कि आप इस कवच कुंडल के महत्त को समझते हैं आप ये क्या कह रहे हैं देवराज मैं ठीक कह रहा हूँ देवराजेंद्र क्यों आप अपने ये स्वांग बुच्चु अरामर्ण का स्वांग कीजिए और अपने असली रूप में आजिए ओ लगता है आपके पिता सूरदियों ने मेरे आने की सूचना आपको पहले ही दे दे हाँ क्योंकि मुए मेरे पिता हैं और एक जब आपको अपने पुत्र अर्जुन के मृत्ट की चिंता वांग रचाने पर विवस कर सकती है तो क्या मेरे पिता मुझे सावधान भी नहीं कर सकते हैं तुम ठे कह रहे हो अंगराज पुत्र मौह ही ऐसा होता है परन्तो अपने पुत्र के लिए दूसरे पुत्र की बली देना एक कहां का धर्म है देवराद मैं भी तो किसी का पुत्र हूँ परन्त मिराज होने की कोई आउचकता नहीं आप फुत्र मौह में बहेग बहे थें लेकिन मैं अपने दान धर्म के पत पर अटर खड़ा है और मैं ये मेरे कवच खुंडल मुझे उतने ही प्यारे लगते हैं क्योंकि ये पराड़ो की रच्छा करते हैं बरकी इसलिए क्योंकि ये मेरे पिता द्वारा दिये गए वो अरगान है जिनके छिन जाने से उनके मन को आसहनिय पीड़ा होगी लेकिन फिर भी मैं अपने दान धर्म को निभाने के लिए तैयार हूँ इसलिए आपको मैं अपना ख़ुच और खुंडल अवस्य दूंगा जिससे मेरे पिता का सर देव लोग में गर्द से हुंचा हो जाएगा और मैं जीवन का सारा दान सफल हो जाएगा हाँ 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 हें ग्राज आपके इस्दान ने आज इंद्राज देव इंद्राज के जोली को भी छोटा कर दिया है मैं तुमसे प्रसन हूँ और तुम्हें वर्दान देना चाहता हूँ मांगो क्या चाहते हूँ चमा करे देवराज चमा करे यज दानी आचक के सामने हाथ पहलाए तो उसका उससे बड़ा अपमाना और क्या हो सकता है इसलिए मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए और मैं आपके सामने हाथ पहलाकर अपने दान धर्म के पत को बदनाम नहीं कर सकता वाह कर वाह तुम धन्य हो तुम महादानी हो तुमारे इस दान ने दान धर्म के उस चर्म सीमा को छो लिया है जहां युगो युगो तक कोई भी विच्छु बरामर दानी नहीं पहुंच सकेगा अता मैं तुम्हें एक सक्ती प्रदान करता हूँ इसे ग्रहन करो मैंने तुम्हें दिव्वास भी सक्ती दिये जिसे तुम निश्ची थी एक योधा का बद कर सकोगे प्रंत तुम्हें याद रहे इसके एक वार प्रियोग करने के बाद कुना या मेरे पास आएगे जैहिंद जैवा जैहिंद जैवा जैवाद जैवाद